Hello everyone, welcome back to my channel KIDS LEARNINGFUN. आज हम डिस्कस करने वाले हैं combined worksheet of class first, जिसके अंदर हम English सब्जेक्ट को, हिंदी को एंड मैथ्स को डिस्कस करेंगे। इस वर्कशीट को आपको लास्ट तक ज़रूर वॉच करना है because इसके अंदर जो पैटर्न्स हमने आज डिस्कस किए हैं वो आपके फाइनल टर्म के एग्जामिनेशन में आपको हेल्प करेंगे। सो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल KIDS LEARNING FUN पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, आज की वीडियो आप लोगों के लिए अगर हेल्पफुल है तो प्लीज़ आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड वीडियो को लाइक करना है अगर आपको ये पसंद आती है तो। एंड साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली जितनी भी न्यू वीडियोस हैं चैनल के ऊपर उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे सब्जेक्ट मैथ्स। तो यहाँ देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, write the number name for the given numbers. बच्चों को यहाँ पे क्लास फर्स्ट में वन से लेकर के हंड्रेड तक जो है वो नंबर नेम्स करवाए जाते हैं। तो यहाँ पे हमें नंबर्स दिए गए हैं, हमें क्या करना है, बच्चों से कहना है कि इन नंबर्स के नंबर नेम यानी कि उनकी स्पेलिंग लिखेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है नाइन। सो यहाँ पे हम लिखेंगे नाइन की स्पेलिंग। नाइन की स्पेलिंग होती है N I N E, nine. Next number है ट्वेंटी वन। सो ट्वेंटी वन लिखने के लिए पहले हम लिखेंगे T W E N T Y twenty and then लिखेंगे O N E one. Thirty five, इसमें आपको क्या करना है, बच्चों को टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी से लेकर के हंड्रेड तक सारी स्पेलिंग बार बार रिवीजन करवानी है ताकि बच्चों को थर्टी की स्पेलिंग आनी चाहिए और साथ ही वो फाइव की स्पेलिंग लिख पाए। तो थर्टी फाइव की स्पेलिंग हम लिखेंगे T H I R T Y thirty और यहाँ लिखेंगे F I V E five, thirty five. तो यहाँ पे हमें जो भी नंबर्स गिवन थे उनकी हमने यहाँ पे नंबर नेम्स यानी कि स्पेलिंग को राइट डाउन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, write the number for the given number name. पहले हमें नंबर्स दिए गए थे और फिर हमने उनके नंबर नेम्स लिखे थे। अब हमें नंबर नेम्स दिए गए हैं और हमें उनको रीड करके यहाँ पे नंबर लिखना है। तो पहले नंबर पे दिया है हमें F I V E five. So five की स्पेलिंग होती है एफ आई वी ई और इसका नंबर नेम होगा five. Fifteen, one five fifteen. Next है यहाँ पे थर्टी नाइन, तो हम लिखेंगे three nine thirty nine. Eighty six, तो यहाँ पे हमें लिखना है एट सिक्स एटी सिक्स। इसी तरीके से आप और भी नंबर्स देकर के बच्चों की प्रैक्टिस घर पे करवा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number three, write smaller and greater than sign in the boxes. तो यहाँ पे हमें कुछ नंबर्स दिए गए हैं, उनके बीच में हमें बॉक्सेस दिए गए हैं। हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें साइन को लिखना है। फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है ट्वेल्व सिक्सटीन। तो यहाँ पे हमें नंबर देखना है कि ट्वेल्व नंबर बड़ा है या फिर सिक्सटीन बड़ा है। तो sixteen number is greater than twelve, तो हमें साइन जो है वो इस तरफ लगाना है। Twenty one forty one, forty one is the greater than. Sixty two ninety two, ninety two हमारा ग्रेटर देन है। Twelve is to 21, 21 हमारा ग्रेटर है। इसी तरीके से यहाँ पे जो हमें नंबर्स दिए गए हैं इनको भी हमें करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4, match the numbers that comes before, between and after. यहाँ पे हमें बिफोर नंबर का, बिटवीन नंबर का एंड आफ्टर नंबर का कंसेप्ट जो है वो बताया गया है, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे क्वेश्चंस को करना है। तो पहला नंबर हमें दिया गया है 25 और 25 से पहले ब्लैंक है, यानी कि बिफोर का कंसेप्ट है, तो 25 से पहले आएगा 24। 15, 15 से पहले आता है 14। 26, 26 के बाद में ब्लैंक है, यानी कि इसके बाद लिखना है। ये आ गया हमारा आफ्टर का कंसेप्ट। 89 के बाद 90, 90। यहाँ पे हमें नंबर दिया गया है 101 डैश 103, तो यहाँ पे आएगा 102। नेक्स्ट नंबर हमें दिया गया है 152 एंड 154, तो यहाँ पे बीच में आएगा 153। इसी तरीके से बाकी के जो भी नंबर्स हैं इनको भी हमें कंप्लीट करना है। यहाँ पे ख़त्म हुई है हमारी कंबाइंड वर्कशीट में मैथ सब्जेक्ट। अब हम आगे कंटिन्यू करेंगे with the English subject. So next subject है हमारा English का। तो यहाँ पे हमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है सिंगुलर एंड प्लूरल से रिलेटेड। सिंगुलर का मतलब होता है सिंगल, यानी कि वन थिंग की बात हो रही है, एंड प्लूरल का मतलब होता है एक से ज्यादा, यानी मैनी थिंग्स की बात हो रही है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, मैच करना है। तो क्वेश्चन हम रीड कर लेते हैं। Match the following singular to plural. तो यहाँ पे हमें इनको देखना है, फिर हमें इनको मैच करना है। फर्स्ट नंबर पे दिया है काइट, तो काइट का बनेगा kites. Rat, rats. Egg, egg का बनेगा eggs. Pencil, pencils. Tree, tree का बनेगा ट्रीज। तो इसी प्रकार से आप और भी नाउन्स को लेकर के उनको बच्चों के साथ सिंगुलर टू प्लूरल वाली वर्कशीट घर पे करवा सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है match the masculine and feminine. Masculine का मतलब होता है मेल जेंडर की बात हो रही है और उसे हमें मैच करना है फेमिनिन के साथ में, यानी फीमेल के साथ में। तो फादर का जो मैस्कुलिन है और फादर का मैस्कुलिन से हम जब कन्वर्ट करेंगे फेमिनिन में तो बनेगा फादर का मदर। गर्ल, गर्ल जो है वो फेमिनिन है, इसको हम कन्वर्ट करेंगे मैस्कुलिन में तो बनेगा boy. Host, hostess. Sir, sir का हम कन्वर्ट करेंगे तो बनेगा madam. Uncle, aunt. Brother, sister. So next question we have write a और एन इन दी ब्लैंक्स। तो यहाँ पे हमें ए और एन को यहाँ पे फिलअप करना है बिकॉज ये हमारे आर्टिकल्स हैं। सो जहाँ पे भी जो भी वर्ड हमारा कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है उसके आगे तो हमें ए मेंशन करना है और जो भी वर्ड हमारा वॉवल से स्टार्ट हो रहा है उसके आगे हमें एन लगाना है। तो यहाँ पे है डैश बॉय, बॉय में जो फर्स्ट लेटर है बी वो हमारा कॉन्सोनेंट है तो हम लिखेंगे यहाँ पे a boy. Orange, an orange because O हमारा वॉवल है। Bowl, a bowl. Umbrella, An umbrella. Toy, a toy. Spoon, a spoon. Ice cream, an ice cream. तो इसके बाद हमारा है question number 4, write the opposite words. तो यहाँ पे हमें क्या करना है, कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इनके हमें अपोजिट वर्ड्स लिखने हैं। सो फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है अप। अप माने ऊपर, इसका अपोजिट वर्ड बनेगा down, D O W N down. R I G H T right, right का अपोजिट बनेगा रॉन्ग, और रॉन्ग की स्पेलिंग होती है W R O N G wrong. Thin, thin माने पतला, इसका अपोजिट बनेगा thick, T H I C K thick. Slow, slow का अपोजिट बनेगा fast, F A S T fast. Dry, dry का अपोजिट बनेगा वेट। एंड लास्ट में दिया गया है ओपन, ओपन माने खोलना और इसका अपोजिट बनेगा close, C L O S E close. तो यहाँ पे हमारी English की वर्कशीट जो है वो फिनिश होती है। सो नेक्स्ट वर्कशीट है हमारी हिंदी की वर्कशीट। तो पहला क्वेश्चन हमें दिया गया है, दिए गए शब्दों के उल्टे शब्द लिखो। यानी कि यहाँ पे हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, इनके हमें उल्टे शब्द यानी कि अपोजिट शब्द लिखने हैं। तो पहला हमें दिया गया है ऊपर, तो ऊपर का हम लिखेंगे अपोजिट शब्द यानी उल्टा शब्द नीचे। नेक्स्ट है छोटा, छोटा का हम लिखेंगे बड़ा बड़ा। काला, काला का अपोजिट वर्ड होगा सफेद। हंसना, हंसना का अपोजिट वर्ड होगा यानी उल्टा शब्द रोना। अंदर का अपोजिट शब्द होगा बाहर। तो यहाँ पे हमने हमारे जो भी उल्टे शब्द थे उनको हमने कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 2, लिंग बदलकर लिखो। तो यहाँ पे हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, इनके हमें लिंग बदल करके लिखने हैं, यानी कि ये या तो पुल्लिंग में लिखे गए हैं और इनको हमें स्त्रीलिंग में करना है, अगर स्त्रीलिंग में है तो हमें इनको कन्वर्ट पुल्लिंग में करना है। तो पहला हमें दिया गया है माता, माता का हम लिखेंगे पिता। पति, पति का बनेगा पत्नी। नर, नर का बनेगा नारी। छात्रा का बनेगा छात्र। भाई, भाई का बनेगा बहन। देव, देव का बनेगा देवी। इसी प्रकार से आप और भी लिंग बदल करके जो शब्द हैं आप मेरे चैनल पे जाकर के उनको चेक कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है समान अर्थ वाले शब्दों पर निशान लगाओ। तो यहाँ पे हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, इनका जो समान अर्थ वाला शब्द है उस पे हमें निशान लगाना है। तो जैसे यहाँ पे दिया गया है बेटा, बेटा का अर्थ क्या होता है? पुत्र, पुत्री, राजा या कली। बेटा का अर्थ होता है पुत्र, तो यहाँ पे हम निशान लगा देंगे। इसके बाद है नदी, नदी का होता है जननी, माता, तटनी या फिर किनारा। नदी का होता है तटनी।
बाग, बाग का होता है खेत, बगीचा, वृक्ष या फिर खली। बाग का अर्थ होता है बगीचा। मित्र, मित्र का अर्थ होता है दोस्त और सखा। तो यहाँ पे हमारे जो भी समान अर्थ वाले शब्द थे उनको हमने कंप्लीट कर लिया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है समान लय वाले शब्दों का मिलान करो, यानी कि वो शब्द जो हमारे राइमिंग वर्ड की तरह बोले जाते हैं, गाए जाते हैं, उनको हमें मैच करना है। तो पहले नंबर पे हमें दिया गया है राजा, तो राजा का बजेगा, सो राजा का जो भी हमारा राइमिंग वर्ड है वो बनेगा बाजा, तो हमें राजा को बाजा के साथ मिलाना है। काम, काम का बनेगा दाम। आना, आना का बनेगा जाना। रोटी, रोटी का बनेगा मोटी। गन्ना, गन्ना का बनेगा पन्ना। कमाल, कमाल का बनेगा धमाल। तो ये हमारे जो समान लय वाले शब्द थे उनको भी हमने मिला लिया है। सो, आज हम लोगों ने डिस्कस की है हमारी combined worksheet of class first, जिसमें हमने English, हिंदी और मैथ्स को डिस्कस किया है। होपफुली ये वर्कशीट आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.